नागौर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी दिनेश कुमार यादव ने बीआर मिर्धा कॉलेज में रखी ईवीएम को सुरक्षित बताकर उन तमाम आरोपों का खंडन किया है जिसके चलते ईवीएम की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे थे। यादव ने कहा कि 8 स्ट्रांग रूम में 25 कैमरों के जरिए ईवीएम पर नजर रखी जा रही है और साथ ही ईवीएम त्रिस्तरीय सुरक्षा के घेरे में है। गौरतलब है कि रालोपा के पोलिंग एजेंट ने आरोप लगाया था कि सीसीटीवी कैमरे बंद पड़े हैं और इस पर यादव ने ईवीएम को सुरक्षित करार दे दिया है।
टेक्निकल चीज़ है, पूरी पुख्ता व्यवस्थाओं के बावजूद भी किसी टेक्निकल कारण से कभी कभार पॉसिबल भी हो सकता है, ये तो आप सब भी जानते हो, लेकिन अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है। हमने काफ़ी पुख्ता व्यवस्था कर रखी है और कोई एक मिनट को भी कभी 25 जो कैमरे हमने लगा रखे हैं उनमें कैमरा लॉस नहीं हुआ है। बाकी जो उनको जो थोड़ा कन्फ्यूज़न हुआ वो उनके लिए था जो कैमरे एक्चुअली हमने लगा ही नहीं रखे, लेकिन चूंकि सेट में उनके लिए प्लेस है तो उनको ये लगा कि ये संभवतया हैं लगाए हुए और बंद हैं, जबकि ऐसी स्थिति नहीं थी, वहाँ तो कैमरे लगे।